नमस्कार, बंसल न्यूज़ देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ मधुलिका मिश्रा। आज हमारे बीच एक खास मेहमान मौजूद हैं। उन्हें इंट्रोड्यूस करने से पहले मुझे निदा फाजली की कुछ पंक्तियां याद आ रही हैं। निदा फाजली जी कहते हैं कि सफ़र में धूप तो होगी, जो चल सको तो चलो, सभी हैं भीड़ में, तुम भी निकल सको तो चलो, कोई यहाँ पे किसी की राहें नहीं बनाता, तुम खुद ही अपने आप को बना सको तो चलो। मैंने ये शायरी इसलिए यूज़ करी क्योंकि जो आज हमारे साथ मौजूद हैं उन्होंने अपनी काबिलियत और मेहनत से ही आज ये मुकाम हासिल किया है, इतने बड़े प्लेटफॉर्म पर आज इमर्ज हुए हैं। तो मैं इंट्रोड्यूस करवाना चाहूँगी आप सभी को, सेज ग्रुप के इंजीनियर संजीव अग्रवाल सर हमारे बीच मौजूद हैं। स्वागत है बंसल न्यूज़ पर।
बंसल न्यूज़ आज के टाइम का MPCG का सबसे हॉट, सबसे तेज और सबसे ज़्यादा देखे जाने वाला चैनल मुझे मालूम है।
मूविंग फॉरवर्ड मैं ये पूछना चाहूँगी कि जैसे एजुकेशन सीजन चल रहा है और Sage group, Sage university specially two decade से एजुकेशन के अंदर बेहतरीन योगदान कर रही है, बेहतरीन काम कर रही है। और मैं बताना चाहूँगी ना केवल एजुकेशन, diverse fields, health care हो, रियल एस्टेट, हर जगह सेज ग्रुप पहुँचा हुआ है। तो चलिए एजुकेशन से रिलेटेड ही पहला सवाल करूँगी सर कि सेज यूनिवर्सिटी ये कुछ जो भी काम कर रही है, इसकी जो सफल यात्रा थी उसका थोड़ा वर्णन कर दीजिए।
मधुलिका, सेज ग्रुप को 40 साल हो गए हैं। अभी हमने पिछले साल फोर्टी फाउंडेशन डे बनाया, 83 से शुरुआत करी थी जर्नी, और 2001 से हम एजुकेशन में हम आए हैं। मुझे लगा था कि कुछ इतना समाज ने हमें दिया है रियल एस्टेट के थ्रू, तो अब वापस कैसे करा जाए। तो मुझे सबसे आसान लगा अगर मैंने अपने शिक्षा को दे दिया, सरस्वती का काम कर, कर लिया, ऐसे वर्क को उठाने में, मेंटल स्ट्रेंथ देने में अगर कुछ सेज ग्रुप का सहयोग हो गया तो इससे बड़ा कोई योगदान नहीं है समाज के लिए। शुरुआत करी थी हमने S I I T engineering college के साथ में 2003 में, फिर 2006 में एस I T S लाए, एस I T E लाए, फिर सेज यूनिवर्सिटी इंदौर लाए, सेज इंटरनेशनल स्कूल भोपाल लाए, फिर सेज यूनिवर्सिटी भोपाल लाए, फिर सेज इंटरनेशनल स्कूल भोपाल लाए। ऐसे बहुत सारी प्रक्रिया करी। करीब चालीस हज़ार स्टूडेंट अभी मेरे साथ पढ़ रहे हैं और करीब करीब सत्तर हज़ार स्टूडेंट मेरे एलुमनाई हो चुके हैं। एजुकेशन एक, मुझे लगता है, समर्पण का नाम है। एजुकेशन मुझे ऐसा लगता है कि ये अपने आप को मिलाने का काम है, प्रेम का काम है, इसमें एक अलग आनंद आता है। मतलब मेरे से अगर सपने में भी पूछे ना कि सबसे बड़ा आनंद किस बात में आता है, तो बोलूँ साहब मुझे बच्चों के साथ मिलकर जो बातें करके आता है ना, या उनको टीच करके आता है, वो मेरा सबसे बड़ा आनंद है।
और जो क्यूरियस स्टूडेंट्स आज ये इंटरव्यू देखेंगे उनके लिए क्या कुछ आप बताना चाहेंगे कि सेज यूनिवर्सिटी इंदौर और भोपाल में क्या कुछ स्पेशल लेकर आई कोर्सेज के बारे में या फिर कुछ जो फैसिलिटीज़ हों यूनिवर्सिटी की?
एक ही सपना है कि हम स्टूडेंट को बहुत स्किलफुल बना सकें, इस स्टूडेंट को हम बहुत अपने आप पाँव पे खड़ा कर सकें, हर स्टूडेंट को में एक एक ऐसी ऊर्जा भर सके कि वो हर चुनौती का मुकाबला कर पाए। तो उसके लिए सेज यूनिवर्सिटी बहुत सारे काम कर रही है। करीब करीब चौदह इंस्टीट्यूशन सेज यूनिवर्सिटी के अंडर में चलते हैं जो मॉनिटर करते हैं। मेनली एडवांस कंप्यूटिंग्स हैं और मैनेजमेंट, ये दो इंस्टीट्यूशन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यूथ जो है मेनली शुरू में कंप्यूटर रिलेटेड काम करना चाहता है और फिर जब ज़्यादा मैच्योर होता है तो उसको मैनेजमेंट करना है। तो मुझे लगा कि ये दो है, कंप्यूटिंग एंड मैनेजमेंट, इस पे हमारा सबसे ज़्यादा फोकस है। इंदौर यूनिवर्सिटी पे भी, भोपाल यूनिवर्सिटी भी, हमारे पुराने S I T engineering college जो उसमें भी। मैं धन्यवाद दूंगा मोदी जी का कि उन्होंने जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी लेके आए, उससे एक अलग सोच क्रिएट हो गई पूरे देश में, और स्पेशली जो एडवांस यूनिवर्सिटीज़ थी जो बहुत जल्दी अडॉप्ट करती थी, हमारी सेज यूनिवर्सिटी बहुत जल्दी अडॉप्ट करती है हर चीज़ को, तो हमने फटाक अडॉप्ट करा और इम्प्लीमेंट कर दिया। जैसे मैं आपको बताऊँ, इस बार हमने Sage university Indore Bhopal liberal arts लेके आए, जो कि अभी सबसे करंट है। हर स्टूडेंट को पैरेलली बहुत सारी चीज़ें करनी होती है कि साहब हिस्ट्री भी पढ़नी है और मेडिकल साइंस भी पढ़नी है और साहब कंप्यूटर भी पढ़ना है, मल्टी डिसिप्लिनरी करना है। तो ज़िंदगी भर के लिए आने वाले सत्तर अस्सी साल जो जीता है उसको अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपने देश के लिए काम करने का मौका मिल जाता है।
बेहतरीन काम है यूनिवर्सिटी का, बेहतरीन काम करती आ रही है। तो जो स्टूडेंट्स प्लेसमेंट सीख करते हैं, तो प्लेसमेंट को लेकर क्या कुछ नया करती रहती है यूनिवर्सिटी?
कोई भी स्टूडेंट आता है वो तीन चीज़ के लिए सपना लेके आता है, या तो हमारा पढ़ेगा फिर एडवांस स्टडीज़ के लिए बाहर स्टैनफोर्ड जाएगा या आईआईएम जाएगा, या फिर वो खुद बिजनेस करेगा, एंटरप्रेन्योर बनेगा। तीसरा है वो कोई बहुत अच्छी कंपनी में काम करना चाहता है। जो मिडिल क्लास परिवार है, जो सर्विस फैमिली से लोग आते हैं, वो अपने बच्चों को ज़्यादा एंटरप्रेन्योर बनाना नहीं चाहते या बहुत ज़्यादा एडवांस्ड, तो वो प्लेस कराना चाहते हैं। हम तीनों पे डे वन पे ही हम उनका एक टेस्ट कराते हैं स्टूडेंट का कि उनके दिमाग में क्या है और क्या चाहते हैं, उनका विज़न क्या है। उसी हिसाब से उनको सेपरेट कर दिया जाता है कि भैया ये आगे एडवांस स्टडी करना चाहता है तो उस हिसाब से उनको स्किल सिखाई जाती है, जो एंटरप्रेन्योर बनना चाहता है उसको उस हिसाब से सिखाया जाता है, और जो प्लेस्ड होना चाहता है कि नौकरी करना चाहता है तो उनके लिए सॉफ्ट स्किल ट्रेनिंग, उनके लिए टेक्निकल ट्रेनिंग, उनके लिए एप्टीट्यूड टेस्ट की ट्रेनिंग वो रिगरस कराई जाती है। रेगुलर कोर्सेज भी कराई जाती है और उनकी क्लासेस भी अलग से लगाई जाती है। मैंने भी मैनिट से एम एस इंजीनियर करी, उससे पहले पीटी दी थी, मैं टॉपर था। क्या करता था, रट रट के पास हो जाते थे, पढ़ते तो खूब पढ़ते थे, रात रात पढ़ते रटते थे और जाके टोपाते थे। या आप दिमाग से वैसा डालो टोपला मत समझना, टॉप आते थे या पास हो जाते थे, टॉप कर जाते थे, परंतु वो कुछ काम नहीं आता था। अब स्किल सिखानी हमें, रटना नहीं है, उसको कैसे डेवलप करना है। सेज ग्रुप ये सिखाता है कि आपका जो फार्मूला आया वो कैसे आया, उसको वो सिखाते हैं हम। ये आपने जो फुल कोर्स कंप्लीट कराता है, एक चीज़ पे फोकस नहीं करता, हर चीज़ पे आपके मतलब इवन डिसिप्लिन में आपका ड्रेस कोड पे भी फोकस करता है। हमारे जो यूनिवर्सिटी भोपाल में परफॉर्मिंग आर्ट्स एक सब्जेक्ट है, उसमें हमने मतलब बच्चों को एक गाना, डांस, आर्ट, उन पे भी बहुत फोकस करते हैं। पहले हमने करो ना सब, अपने व्यक्तित्व विकास करना ही तो सब कुछ विकास है, बाकी क्या है, रटना तो अब खत्म हो चुका है, अब विकास करना है।
सर ने अभी जिक्र किया कि सर भी एनआईटी भोपाल के स्टूडेंट रह चुके हैं, तो सर इंजीनियर से बिजनेस टाइकून तक का जो सफ़र था और स्पेशली एजुकेशन फील्ड में इतना डिवोशन, कैसे थॉट आया, क्या विजन था पूरा?
फोकस हो, मेहनत करो तो सब कुछ कर सकते हैं। मैंने भी यही समझा, यही करने की कोशिश करी, मेहनत करी, खूब अच्छे से फोकस करा। और मेरा हमेशा का भाव है कि समाज ने हमें दिया तो समाज को मैं कैसे रिटर्न करूं, तो उस पर काम करा। तो मुझे सबसे अच्छा लगा एजुकेशन ऐसा माध्यम है। अब जैसे मैं हॉस्पिटल चालू कर रहा हूँ, मैं हॉस्पिटल लेके आया हूँ, दूसरा माध्यम मैंने बनाया। कोविड के बाद से मुझे ऐसा लगा कि समाज में एक हेल्थ को लेके बहुत जागरूकता आ गई है और जागरूकता लानी चाहिए, तो हमने अपोलो के साथ मिलके सेज हॉस्पिटल खोला है। और मैं अब एजुकेशन और हेल्थ में मैं भोपाल वासी और मध्य प्रदेश के वासियों, सेंट्रल सबको विश्वास दिलाता हूँ कि आप मुझे जब भी सेवा का मौका देंगे मैं करूँगा और आपके हर पर्सन को स्वस्थ बनाऊँगा और हर आपके यहाँ के हर स्टूडेंट को बहुत अच्छे से उसका मेंटली उसको डेवलप कर दूंगा मैं।
बेहतरीन काम है पूरे सेज ग्रुप का। सर एक क्वेश्चन ये कि जो युवा होते हैं, जैसे ट्वेल्थ के बाद एकदम से नया फेज़ होता है, एडल्टिंग का फेज़ है, प्लस आपके पास एक नई चुनौती है करियर चूज़ करने की, तो बहुत कन्फ्यूजन रहती है, तो उन युवाओं के लिए क्या कुछ संदेश देना चाहेंगे?
जैसे मेरा एग्जाम्पल दूँ कि मैं तो जैसे थ्री इडियट पिक्चर थी ना कि पैदा ही होते पिताजी ने बोला था मेरा बेटा इंजीनियर बनेगा, मेरे साथ भी ऐसे ही था, मेरे पिताजी सिविल इंजीनियर थे और बेटा बन गया, वो तो बना दिया मार मार के।
बेटा बना।
<laughs> मतलब पैदा होती बोलती था मेरा बेटा सिविल इंजीनियर बनेगा, क्योंकि पिताजी डिप्लोमा इंजीनियर थे, मेरा बेटा सिविल इंजीनियर बनेगा, इंजीनियर बी करेगा। तो परंतु मैं बोलता हूँ नहीं, आपको इस बच्चों के बारे में समझना पड़ेगा, उनके अंदर क्या मतलब स्ट्रेंथ है उसकी, उनकी सोच क्या है, उनकी हॉबी क्या है। तो इसलिए मैं जब भी बोलता हूँ जो भी स्टूडेंट को एडमिशन लेना है, आप पहले हमारे आए काउंसलिंग सेल में, हमारे पास एक्सपर्ट्स बैठे हुए हैं, वो आपके अंदर का को डिकोड करेंगे, आपके अंदर क्या सोच है, आप क्या चाह रहे हो। आपको स्पोर्ट्स में अपना करियर बनाना, स्पोर्ट्स में आपको करियर बना देंगे। हमने बहुत सारी स्पोर्ट्स एकेडमी से टाई अप करा हुआ पूरी इंदौर यूनिवर्सिटी, भोपाल यूनिवर्सिटी में भी। आपके अंदर एग्रीकल्चर करना है, किसानी का थोड़ा सा जुनून है, कुछ आपको मज़ा आता है खेतों में, ज़मीन से प्यार है, तो एग्रीकल्चर में चले जाओ। आपको कुछ बायो साइंसेज में कुछ करना है तो उसमें चले जाओ। तो आपके अंदर डिकोड कराने का बहुत बार हम अपने आप को पढ़ नहीं पाते क्योंकि हमारा मन इतना विचलित होता है, युवा अवस्था में बहुत विचलित मन होता है हमारा, तो हम अपने आप को समझ नहीं पाते। तो हमेशा अपने लिए कुछ ऐसे गार्जियंस बनाओ, अपने गुरु बनाओ कि वो आपको लिटरेट कर पाए। और नहीं है तो आप सेज ग्रुप में आ जाओ, इसको कोई सी सेज यूनिवर्सिटी में जाओ, वहाँ पर बैठे हैं एक्सपर्ट हमारे पास, वो आपको डिकोड करके बताएंगे बेटा तेरे अंदर ये है, तू ये कर सकता है, तेरी खूबी ये है, तो वो चॉइस कर लो।
सर, अभी आपने स्पोर्ट्स का जिक्र किया, वर्ल्ड कप चल रहा है, तो जितने भी स्पोर्ट्स एंथुजियास्ट हमारे स्टूडेंट्स ये वीडियो देख रहे होंगे उनके लिए ये सवाल कि स्पोर्ट्स को लेकर सेज यूनिवर्सिटी क्या कुछ कराती है, क्या टूर्नामेंट्स होते हैं, क्या फैसिलिटीज़ हैं?
सेज यूनिवर्सिटी हर स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट कर रही है। कि हमने किसी क्रिकेट का भी एकदम इंटरनेशनल लेवल का ग्राउंड बनाया है भोपाल में, हमने हॉकी का भी है, फुटबॉल का भी है, स्क्वैश है, बैडमिंटन है, हर तरह के ग्राउंड हमने तैयार कर लिया, हर एकेडमी से कोरिलेट कर लिया। और बहुत जल्दी हम हर स्पोर्ट्स में बड़ा एक धमाका करने वाले हैं सेंट्रल इंडिया में। स्पोर्ट्स में हम बहुत सारे कोर्सेज शुरू कर रहे हैं। अभी तो आप साथ में पैरेलली कर सकते हैं, तो फ्यूचर में आपको स्पेशलाइज उसके लिए डिग्री अवार्ड होगी, डिप्लोमा अवार्ड होगा, सर्टिफिकेट अवार्ड होगा। बस मैं तो आपको एक ही बात कहूँगा, अगर तुम्हारे कोई स्टूडेंट सपना देखा है तो एक बार आप सेज ग्रुप के किसी भी इंस्टीट्यूशन में चले जाओ, यूनिवर्सिटी में चले जाओ, स्कूल में चले जाओ, वहाँ इंटरेक्ट करो, देखो और जीतो। मत किसी के कहने में आओ, ना बहकावे में आओ, परंतु अपनी आंखों से देखो, कानों से सुनो और दिमाग से समझो, तब जीतोगे।
जाहिर सी बात है आप जिस मुकाम पर हैं सर, चैलेंजेस आए होंगे, बट आपने गिव अप नहीं किया, जो एक सबसे बेहतरीन चीज़ होती है। लेकिन आजकल जब ये डिप्रेशन और ऐसे एंजाइटी जैसे वर्ड्स बहुत कॉमन बन गए हैं, पेरेंटल प्रेशर भी रहता है, तो स्टूडेंट्स कैसे डील करें?
चैलेंज उसको ही आता है जो सक्षम होता है। ईश्वर उसी की परीक्षा लेता है जो सक्षम होता है। माता पिता भी अपने उसी बच्चे पे, जैसे उसके चार बच्चे हैं, एक बच्चा गधा है तो उसको बोलते जा तू दुकान पे बैठ, दूसरा छोटा सा होशियार है तो बोलते भैया चलो इसको क्लर्क बनाओ या कुछ बनाओ। जो होशियार होता है उसको बोलते इसको आईआईटी कराओ, इसको आईआईएम कराओ, इसको टॉप कराना है, तो उस पर ही फोकस करते हैं, परीक्षा उसकी ज़्यादा ली जाती है। तो एक तो स्टूडेंट आपको अगर कोई डिफ़िकल्टी आ रही है, कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो समझो कि ईश्वर आपकी परीक्षा ले रहा है। आपके माता पिता आप पे ज़्यादा कंसंट्रेट है, आप ज़्यादा लकी हो। डिप्रेशन ये तो सब मन का खेल है। एक ही धारणा कर लो, जो कर रहा है वो ईश्वर कर रहा है, हमारा कोई रोल नहीं है। उस पर विश्वास करो और उस पर जैसे विश्वास करोगे सब कुछ दूर हो जाएगा। जीवन में सबसे इम्पोर्टेंट दो चीज़ होती है, आपका खान पान, क्या खा पी रहे हो, और आप सत्संग, किसके साथ का संग कर रहे हो, वही आपको ऊपर ले जाएगा, वही आपको गड्ढे में डाल देगा। तो सत्संग और खान पान का ख्याल करें।
Thank you so much sir इतने ब्यूटीफुल वर्ड्स के लिए। और सेज यूनिवर्सिटी हम सभी के लिए बहुत बेहतरीन प्लेटफॉर्म है जहां पर आप जाकर सही करियर पाथ चूज़ कर सकते हैं। साथ ही सेज ग्रुप न केवल एजुकेशन बल्कि हेल्थ केयर और बहुत सारी डाइवर्स फील्ड्स में काम कर रहे हैं। हमारे साथ थे इंजीनियर संजीव अग्रवाल। इसी के साथ वीडियो जर्नलिस्ट डिम्पल विश्वकर्मा के साथ मधुलिका मिश्रा, बंसल न्यूज़, भोपाल।